हे गाइस, मैं हूं ठाकुर दीन। तो दोस्तों, क्या आप लोग अपने यूनियन नंबर से अपना आधार कार्ड नंबर लिंक करना चाहते हैं? तो दोस्तों, इस वीडियो को कंटिन्यू देखें ताकि आपको पूरा प्रोसेस समझ में आए। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जो भी बंदे का pf मतलब गाइस यूनियन नंबर में आधार कार्ड नंबर लिंक नहीं है तो बंदे कंटिन्यू देखें ताकि उनका प्रो उनको पूरा प्रोसेस समझ में आए। तो दोस्तों, आपको कोई भी एक ब्राउज़र खोल लेना है। इसके बाद टाइप करना है W W E P F India dot com. इसके बाद गाइस यहाँ पर ऑनलाइन सर्विस दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे गाइस। इसके बाद डेस्कटॉप साइट को ऑन कर देना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर यूनियन नंबर पासपोर्ट डाल देना है। इसके बाद गाइस कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, अगर गाइस आपका जो भी होगा मतलब आधार कार्ड यूनियन नंबर से आधार कार्ड नंबर लिंक नहीं होगा तो यहाँ पर आपका नेम और डेट ऑफ बर्थ सही नहीं दिखाई देगा, आपका आधार नंबर भी दिखाई नहीं देगा। तो दोस्तों मैं मेरा सब कुछ ओके है, मैं फिर भी आपको बता दे रहा हूँ दोस्तों कैसे करना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर जाएंगे, पहले नंबर ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, पेंसिल का आइकन दिखाई दे रहा होगा गाइस यहाँ पर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे गाइस यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो भी मैंने चेंज किया है गाइस, मैं खुद देख सकते हैं, मैं सात जुलाई सात अगस्त को चेंज किया था। इसके बाद गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो भी मेरा आधार नंबर अगर सही नहीं होगा तो यहाँ पर आधार का नंबर शो नहीं करेगा, आपको आधार नंबर भी डालने के लिए ऑप्शन देगा। तो दोस्तों मेरा ओके है इसलिए नहीं दे रहा है, तो मैं आपको बता दूं, आप लोग अपना name, date of birth, Aadhaar number डाल के इसके बाद मेल पर सिलेक्ट कर दीजिए, किस कंपनी से अप्रूव करवाना है उसको आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। तो दोस्तों मैं पहले ही कंपनी से अप्रूव करवाना चाहता हूँ, तो उसके बाद यहाँ पर ऐड हो जाएगा। इसके बाद नाम, date of birth, Aadhaar number डाल के यहाँ पर अपलोड पर क्लिक कर देना होगा। और गाइस अगर आपको दो तीन महीने गैप है तो आपका कोई प्रॉब्लम है, अगर साल दो साल का अलग फ़र्क है तो दोस्तों आप लोग पीडीएफ में अपना जन्म प्रमाण पत्र और कुछ भी डॉक्यूमेंट मांगेगा तो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद अगर कुछ भी नहीं मांग रहा है तो कोई बात नहीं गाइस, फिर भी आपका हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद अपलोड पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जो भी आपका एम्प्लॉयर होगा उसके पास चला जाएगा। उसके बाद एम्प्लॉयर अप्रूव करेगा तो pf ऑफिस के पास जाएगा। इसके बाद अप्रूव होने के बाद गाइस कुछ ऐसा इंटरफेस होगा जैसे कि मेरा दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों मेरा देख सकते हैं नाम, date of birth, Aadhaar number, PAN card, bank account, mobile number, mobile number और ईमेल आईडी। तो दोस्तों ऐसा ही आपका भी दिखाई देगा। तो दोस्तों <clears throat> छोटी सी वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो दूसरों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।